Hello everyone, welcome to my channel Hindi tarot deck triple two. मैं हूं पल्लवी। कैसे हैं आप सभी लोग? I hope आप सभी अच्छे होंगे। सो गाइस, आज मैं आप सभी लोगों के लिए लेकर आई हूं एक और नई रीडिंग। और आज हमारी इस रीडिंग का टॉपिक है कि जो पर्सन आपके दिल और दिमाग में हर वक्त चलते रहते हैं, हर घड़ी चलते रहते हैं, उनके दिल और दिमाग में क्या चलता रहता है हर वक्त हर घड़ी। क्या उनके दिमाग में भी आप, आपका साथ या आपके साथ जो भी रिश्ता है वो हर वक्त हर घड़ी चलता रहता है या नहीं, और अगर चलता है तो किस वे में। तो ये ढेर सारे सवाल जो आपके मन में चलते हैं उन्हीं को आज हम कैंडल वैक्स के थ्रू देखने की कोशिश कर रहे हैं। आपको यहाँ पर ये ज़रूर से ध्यान रखना होगा कि जब यहाँ पर रीडिंग हो रही हो तो उस दौरान पे आपको अपना पूरा का पूरा फोकस अपने पर्सन के ऊपर बनाए रखना है, ताकि आप अपने आप को उस रीडिंग से कनेक्ट कर पाएँ। बावजूद उसके आपको ऐसा लग रहा है कि नहीं ये मेरे पर्सन की एनर्जी हो नहीं सकती है, तो ऐसा ही होगा, लेकिन उसके लिए बेकार के कमेंट्स आपको नहीं करना है, ये मेरी आपसे रिक्वेस्ट है। ठीक है, तो चलिए देख लेते हैं और जान लेते हैं कि आखिर इनके दिल और दिमाग में क्या चलता रहता है।
अगर वीडियो पसंद आए, कनेक्ट कर पाएँ तो लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब ज़रूर करें। साथ में बेल आइकन को प्रेस ज़रूर करें ताकि आपके पास नेक्स्ट वीडियो की नोटिफिकेशन आसानी से पहुंच सके। चैनल पर पहले से ही जुड़े हुए हैं तो लाइक ज़रूर करें, कमेंट ज़रूर करें और ग्रेटिट्यूड ज़रूर दें उस यूनिवर्स को, उस डिवाइन को जिनसे आप इस रीडिंग के दौरान अपने आप को कनेक्ट करना चाहते हैं। जो भी रीडिंग होगी वो जनरल, कलेक्टिव और टाइमलेस रीडिंग होगी। मैरिड अनमैरिड कोई भी पर्सन ये रीडिंग देख सकता है। ऑल साइन बेस्ड यहाँ पर रीडिंग होगी, जेंडर स्पेसिफिक नहीं होगा, यानी कि लड़का या लड़की कोई भी रीडिंग देख सकता है। कहीं कहीं पर आपको एनर्जीज वाइस वर्सा लगेंगी, यानी कि पॉसिबिलिटी है आपको ऐसा लगे कि ये एनर्जीज आपकी ही हैं, क्योंकि एनर्जीज चेंज होती रहती है। पर्सनल रीडिंग लेनी है आपको अगर, तो आपको एक ईमेल आईडी दिखाई देगी Hindi tarot deck triple two at the rate of Gmail dot com, तो उसके माध्यम से आप मुझ तक रीच आउट कर सकते हैं। उसके अलग मेरा कोई और पर्सनल नंबर नहीं है।
गाइड कीजिए universe please, divine please, archangels please, holy angels please, spirit guide, मुझे गाइड कीजिए और बताइए क्या चलता रहता है इस पर्सन के दिल और दिमाग में। यूनिवर्स गाइड कीजिए और बताइए, गाइड कीजिए और बताइए। ओ भाई, सबसे पहली चीज़, आपके पर्सन बेहद ज़्यादा लो फील कर रहे हैं। एक ऐसी एनर्जी दिख रही है जैसे कि ना इन्हें लग रहा है कि इन्होंने सब कुछ खो दिया, सब इनकी ज़िंदगी से तितर-बितर हो गया है, सब इनकी ज़िंदगी से बिखर गया है। एक ऐसी एनर्जी दिख रही है। ठीक है, मुझे यहाँ पर ये दिख रहा है कि ये पर्सन इस वक्त में उस एनर्जी में, उस सिचुएशन में पहुँच चुके हैं जिसमें इन्हें अपनी लाइफ में किसी भी तरह की खुशियों के मामले में कोई उम्मीद ही नहीं बची दिखाई दे रही है। बहुत ज़्यादा नेगेटिव हो रहे हैं ये अपनी लाइफ को लेकर, काफ़ी ज़्यादा परेशान होते हुए ये डेफिनेटली दिखाई दे रहे हैं।
बहुत ज़्यादा भागने वाली एनर्जी मुझे इस पर्सन की दिख रही है, जैसे कि जो भी हालात हैं उन्हें फेस नहीं करना चाह रहे हैं, उन्हें बस सरेंडर करके, उन्हें बस सौंप साप के, उन्हें बस उन्हीं हालातों पे छोड़ छाड़ कर ये पर्सन बस जैसे भागना चाह रहे हों, अपने आप को फ्री करना चाह रहे हों, तो वो एनर्जी दिख रही है मुझे। काफ़ी ज़्यादा पॉसिबिलिटी है कि ये पर्सन हेल्थ इश्यूज़ फेस कर रहे हों, यानी कि इनकी तबीयत वगैरह भी ख़राब हो, इसकी भी पॉसिबिलिटी दिख रही है। मुझे बेसिकली ऐसी चीज़ें दिख रही हैं जैसे कि इनके मन में एक बात सेट हो गई है कि जो मेरी लाइफ में प्रॉब्लम्स चल रही हैं वो हमेशा बनी रहेंगी, वो कभी भी सॉल्व नहीं होंगी, इस प्रॉब्लम का कोई अंत नहीं है। तो ऐसा इनके मन में चलता रहता है। ये पर्सन डेफिनेटली एक भागने वाली एनर्जीज में मुझे दिखाई दे रहे हैं, जैसे कि अब ये कुछ करना नहीं चाहते, बस रोते रहते हैं, डिस्टर्ब होते रहते हैं, परेशान होते रहते हैं। इनकी एक ऐसी एनर्जी, एक ऐसे हालात दिख रहे हैं कि ये चाहते कुछ और हैं, अपनी ज़िंदगी में नई साइकिल स्टार्ट करना चाह रहे हैं, नए तरीके से करना चाह रहे हैं, लेकिन इनकी ज़िंदगी, इनकी जो भी लाइफ है ना, वो इन्हें किसी और ही पड़ाव में लेकर जा रही है। तो वो चीज़ें ये पर्सन फील करते हैं बेहद ज़्यादा। Let us सी मुझे दिखाई दे रहा है, यू यहाँ पर दिख रहा है, जो आपके पर्सन यहाँ आपसे रिलेट कर सकते हैं। नंबर वन यानी कि जनवरी मंथ, ठीक है। एक ऐसी एनर्जी दिख रही है कि कुछ तो ये पर्सन खुद से परेशान रहते हैं, खुद से हिम्मत नहीं जुटा पा रहे हैं, कुछ कोई ऐसा इंसान इनकी लाइफ में है जो इन्हें ना और ज़्यादा परेशान कर रहा है या कर रही है, जो इन्हें और ज़्यादा इनके मन में डर पैदा कर रही है या कर रहा है, तो वो भी दिख रहा है जो इस पर्सन के कॉन्फिडेंस को वहीं पर मार देती है, ठीक है। एक ऐसी एनर्जी दिख रही है जैसे कि इस पर्सन की सोच को वो बांधना चाह रहे हो, इस पर्सन के अंदर जो भी हिम्मत भी है ना उससे वो बांध कर रखना चाह रहे हो ताकि ये पर्सन आगे ना बढ़े, ताकि ये पर्सन सिर्फ और सिर्फ वहीं पर रहें, वहीं पर इनके उनके साथ रहें, तो वो एनर्जी दिख रही है। नंबर टू यानी कि फरवरी मंथ भी काफ़ी लोगों से रिलेट करता होगा। यहाँ पर मुझे ये टी लेटर भी दिखाई दे रहा है, वो एल लेटर दिख रहा है। नंबर सेवन यानी कि जुलाई मंथ भी काफ़ी लोगों से रिलेट करता होगा। सी मैंने बताया, और काफ़ी लोगों के लिए सिक्स और नाइन यानी कि जून और सितंबर मंथ भी हो सकता है।
बेसिकली एक ऐसी एनर्जी दिख रही है कि जैसे अब ये पर्सन इस कदर अपनी हिम्मत खो चुके हैं, इस कदर अपने आप को ये हेल्पलेस फील कर चुके हैं कि ये काफ़ी धीरे धीरे मूव करना चाहते हैं, काफ़ी धीरे धीरे कदम बढ़ाना चाह रहे हैं। एज इन की बस फूक फूक कर कदम रखना चाह रहे हो, कौन कहाँ पर इन्हें किस तरह से परेशान कर सकता है या कर सकती है, कहाँ पर इन्हें स्ट्रेस हो सकता है, कहाँ पर ये स्टक होकर रह सकते हैं। तो इस तरह की थॉट, इस तरह की थिंकिंग इस पर्सन ने अपनी बनाकर रख रखी है। इस पर्सन को ना अब अकेले रहना ज़्यादा पसंद आ रहा है क्योंकि ये किसी पर भी भरोसा नहीं कर पा रहे हैं और उस अकेलेपन में इन्हें आपकी, आपके साथ की याद तो आती है, लेकिन आपकी तरफ बढ़ने के इन्हें रास्ते नज़र नहीं आते हैं, क्योंकि ये पर्सन इस वक्त में एक ऐसी सोच में है जिसमें इन्होंने सब तो सौंप रखा है अपने भगवान को, अपने यूनिवर्स को, और फिर ये पर्सन भागना चाह रहे हैं अपने दर्द से, अपनी सिचुएशन से, अपने हालातों से, तो वो दिख रहा है। बेसिकली एक ऐसी एनर्जी दिख रही है, चाहते तो बहुत कुछ है, कुछ क्रिएट करना, लेकिन कर नहीं पा रहे हैं। एज इन कि ये जो भी इनकी लाइफ का बुरा वक्त चल रहा है, जो साइकिल इनकी चल रही है, एक बार भी इनसे कंप्लीट नहीं हुई है। यहाँ पर भी इनकम्प्लीट रह गई, यहाँ पर भी इनकम्प्लीट रह गई और यहाँ पर भी इनकम्प्लीट रह गई है। ठीक है, बेसिकली एक ऐसी एनर्जी दिख रही है कि बहुत बार कि ये पर्सन ना ये सोचते रहते हैं कि आपकी तरफ से इनके पास कोई ऐसा जेस्चर आए जो इनके फेवर में हो, जो इनके मन मुताबिक हो, जो जो ये चाहते हैं उसके मन मुताबिक हो, लेकिन वो चीज़ें इनकी तरफ आपकी साइड से नहीं बढ़ रही हैं, तो ये चीज़ें ना इन्हें डिस्टर्ब कर रही हैं, ये चीज़ें इन्हें लड़ने के लिए मजबूर कर रही हैं, या ये मोस्ट ऑफ द टाइम जो आपसे एग्रेसिव एनर्जी में रहते हैं या आपको ब्लॉक कर देते हैं, तो वो इनकी फ्रस्ट्रेशन यहाँ पर दिख रही है। तो ये पर्सन ना मोस्टली ये चीज़ें सोचते रहते हैं कि जो ये आपसे चाह रहे हैं आपको वो दिख नहीं रहा। ठीक है, तो ऐसी एनर्जी मुझे दिखाई दी इस पर्सन की। मन में एक बात सेट कर ली है कि मेरा बुरा वक्त है, ये मेरा कठिन वक्त है मेरा, तो वो चीज़ें ना ये पर्सन बहुत ज़्यादा सोचते हैं और इसी रीज़न की वजह से काफ़ी डिप्रेस्ड रहते हैं और कहीं ना कहीं डिप्रेशन का शिकार बनने की तैयारी जैसे खुद पे खुद कर रहे हो, ये यहाँ पर दिख रहा है। इस वक्त में एक ऐसी एनर्जी है कि ये पर्सन किसी के साथ भी किसी भी बंधन में जैसे बंधना नहीं चाह रहे हो, एज एन सबसे अपने आप को गार्ड करना चाह रहे हो, क्योंकि इनके मन में ये चीज़ें सेट हुई हुई हैं, ये इस वक्त में ये इतने डिप्रेस्ड हैं कि इन्हें ऐसा लग रहा है कि हर कोई मुझसे कोई ना कोई डिमांड ही करेगा या करेगी, चाहे फिर वो किसी भी तरह की हो, पैसों की डिमांड हो, इमोशनली इनके सपोर्ट को लेकर हो।
और पॉसिबिलिटी है कि ये पर्सन इस वक्त में जिस भी किसी के साथ है ना, जिस भी थर्ड पार्टी में ही क्यों नहीं हो, किसी भी रिश्ते में हो, वहाँ पर इनसे समय समय पर डिमांड ही करी जा रही है, कभी पैसों की, कभी इनके साथ की, इमोशनली सपोर्ट की। और ये पर्सन उन चीज़ों से और ज़्यादा डिस्टर्ब होते हैं और ज़्यादा इनकी ये जो डाउट है ना वो सब चीज़ों के लिए बढ़ता चला जाता है, जिसमें ये आपको भी शामिल कर लेते हैं। तो एक ऐसी एनर्जी है एज एन कि देखो, जब इंसान डिप्रेस्ड होता है या होती है तो वो हर तरफ से हर किसी को ये चीज़ें लेकर चलता है या चलती है। डेफिनेटली ये पर्सन चाहते हैं कि जो भी डिसीज़न हो, जो भी फैसला हो मेरे फेवर में हो, और उस तरह से नहीं हो रहा है तो वो चीज़ें इन्हें और ज़्यादा डिस्टर्ब करती हैं। कोई ऐसी एनर्जी मुझे इस पर्सन के आसपास दिखाई दे रही है जो काफ़ी चिपकू है, एज एन कि इन्हें अपनी बातों में लेना चाह रही है, इनसे बात मनवाना चाह रही है, इन्हें अपने मन मुताबिक मैनिपुलेटिवली वे में इन्हें अपने अकॉर्डिंग चलाना चाह रही है। जो चीज़ें इस पर्सन को और डिप्रेस्ड कर रही हैं, जो चीज़ें इस पर्सन को सही होने नहीं दे रही या इन्हें अपनी खुशियों को देखने नहीं दे रही या खुशियों की तरफ बढ़ने के रास्तों को देखने नहीं दे रही है, तो वो यहाँ पर दिख रहा है। और इसी रीज़न की वजह से इस पर्सन ने ना अपने आप को सबसे गार्ड कर रखा है, क्योंकि इस वक्त में एक ऐसी डिप्रेस्ड एनर्जी में है जिसमें किसी पर भी भरोसा नहीं कर पा रहे हैं। आसपास के लोग ऐसे हैं जो इन्हें भरोसा करने नहीं दे रहे हैं अपने जेस्चर के अकॉर्डिंग, अपने जो भी वो लोग कर रहे हैं ना उस चीज़ के हिसाब से। एफ लेटर मुझे यहाँ पर दिख रहा है, ई लेटर, एस लेटर, ये सब मुझे दिखाई दिए हैं। एक ऐसी एनर्जी दिख रही है जैसे कि ये पर्सन ना आगे बढ़ना चाहते हैं, प्लानिंग्स करना चाहते हैं उस चीज़ को लेकर, लेकिन डर इनके मन में इस कदर है कि ये उस प्लानिंग को डेवलप नहीं कर पा रहे हैं। वो प्लानिंग्स इनकी ना प्रॉब्लम में कन्वर्ट हो रही है। एज एन ये पर्सन उस जो भी इनके दिमाग में चीज़ें हैं उसे एक प्रॉब्लम के तौर पर तो ले रहे हैं, लेकिन उस प्रॉब्लम का सल्यूशन नहीं ढूंढ पा रहे हैं, तो वो मुझे यहाँ पर काफ़ी हद तक दिखाई दिया। इनको ये लगता रहता है कि लाइफ बड़ी झंड हो गई है, एज एन लाइफ में कुछ बचा नहीं है, जो है उसमें सुकून नहीं है, उसमें शांति नहीं है, उसमें सुधार नहीं है, तो वो चीज़ें इनके मन में चलती हैं। काफ़ी सारे सवाल इनके मन में चलते रहते हैं जिनका जवाब इनके पास नहीं है, और इसीलिए इनके पास उन चीज़ों का जवाब नहीं है क्योंकि आसपास का माहौल ऐसा है जो इन्हें बांध कर रखना चाह रहा है। ऊपर से इनकी लाइफ में कुछ अच्छा नहीं है जिससे इनका कॉन्फिडेंस डाउन हो रहा है, जिस रीज़न की वजह से इनकी ज़िंदगी ना उस वे में नहीं चल रही है जिस वे में एक्चुअली में ये पर्सन चाहते हैं, और इसी रीज़न की वजह से बहुत डिप्रेस्ड, बहुत परेशान ये रहते हैं। इन्होंने अपनी एनर्जीज़ को ना बिल्कुल खुद से भी बांध लिया है, कोई और तो बांधे या ना बांधे, खुद से भी इन्होंने अपने आप को, अपनी एनर्जीज़ को बांध कर रख रखा है।
और एक ऐसी एनर्जी दिख रही है जैसे कि इन्हें ना रिलेशनशिप पे से, रिश्तों पर से भरोसा कम होता जा रहा है, तो वो एनर्जी मुझे दिखाई दी। तो आज की जो भी एनर्जी है, जिस भी पर्सन से आप डील कर रहे हो, काफ़ी ज़्यादा ऐसी एनर्जी है कि किसी निर्णय पर पहुंच ही इसीलिए नहीं पा रहे हैं क्योंकि इन्होंने अपनी सोच को, अपनी एनर्जी को विक्टिम मान रखा है। तो वो मुझे काफ़ी ज़्यादा यहाँ पर दिखा, ठीक है। और देख लेते हैं, गाइड कीजिए universe please, divine please, archangels please, holy angels please, spirit guide मुझे गाइड कीजिए, बताइए जिनके बारे में व्यूअर्स हर वक्त सोचते रहते हैं, जो पर्सन व्यूअर्स के दिल और दिमाग में चलते हैं, उनके दिल और दिमाग में क्या चलता है। मोमेंट टू मोमेंट, तो ये मैं आपको ऑलरेडी बता ही चुकी हूँ। आइसोलेशन, एनर्जीज भी बताई जाएंगी जिस भी किसी पर्सन के साथ आप डील कर रहे हो या जिनके लिए भी आप ये रीडिंग देख रहे हो, उन्हीं की एनर्जीज होगी, ठीक है। गाइड कीजिए और बताइए यूनिवर्स क्या है व्यूअर्स के पर्सन के दिल और दिमाग में। यूनिवर्स गाइड कीजिए, बताइए। Suppression, creativity, morality, aloneness and bottom of the deck है इनोसेंस, ठीक है। तो देखिए मेजरली जो एनर्जीज यहाँ पर आई हैं वो है टॉरस, वर्गो एंड कैप्रिकॉर्न, वृषभ, कन्या एंड मकर राशि, एरीज, लियो एंड सजिटेरियस, मेष, सिंह एंड धनु राशि, जेमिनाई, लिब्रा एंड एक्वेरियस, मिथुन, तुला एंड कुंभ राशि। उसके अलग यहाँ पर आपकी टॉरस की एनर्जी आ गई है, ये आपकी एरीज, ये आपकी वर्गो की एनर्जी है, ठीक है। तो देखिए सबसे पहली चीज़, इस पर्सन ने डेफिनेटली अपने आप को काफ़ी ज़्यादा अकेला तो कर रखा है, या ये पर्सन अपने आप को अब काफ़ी ज़्यादा अकेला महसूस करते हैं। इनके दिमाग में, इनके मन में ये चीज़ें 24 घंटे चलती रहती हैं कि मेरा बुरा वक्त चल रहा है, मेरी तरफ बुरा वक्त अट्रैक्ट कर रहा है या मेरा ख़राब वक्त चल रहा है और मेरे लिए इस वक्त में यही बेहतर होगा कि मैं इस वक्त को अकेले ही डील करूं और अकेले ही रहूं, क्योंकि इन्हें ऐसा लगता है कि अ, इस बुरे वक्त ने ही मुझे अकेला करा और अब मुझे इस बुरे वक्त से अकेले ही सब कुछ सीखना है। तो वो चीज़ें इनके मन में चलती रहती हैं, इनके दिल और दिमाग में चलती हैं। ये पर्सन इसी रीज़न की वजह से काफ़ी ज़्यादा फूक फूक कर कदम चला रहे हैं अपने, क्योंकि इन्हें हर एक कदम पर चलते हुए इस तरह से डर लगता है कि पता नहीं कौन सी चीज़ मेरे अगेंस्ट कब आकर खड़ी हो जाए। तो यहाँ पर देखिए moment to moment and slowing down, यानी कि बहुत धीरे धीरे फूक फूक कर कदम ये पर्सन रख रहे हैं।
दिल और दिमाग में इनकी बहुत ज़्यादा घुटन सी है जो हर वक्त चलती रहती है। इवन इन्हें ऐसा लगता है कि कौन सी चीज़ का स्ट्रेस इनके ऊपर चल रहा है, इन्हें खुद उस चीज़ का नहीं पता, उस चीज़ की कैलकुलेशन, उस चीज़ को ये पर्सन खुद नहीं कैलकुलेट कर पा रहे हैं। इन्हें ऐसा लग रहा है कि हर तरफ से मेरे ऊपर बर्डन चल रहा है, हर तरफ से मेरे ऊपर जिम्मेदारियां चल रही हैं, हर तरफ से मैं इस वक्त में इंजर्ड हूँ, यानी कि हर तरफ से मैं घायल हूँ इस वक्त में, चाहे वो फिज़िकली हो क्योंकि हेल्थ इश्यूज़ भी इन्हें हो रहे हैं और इमोशनली भी ये काफ़ी ज़्यादा इंजर्ड अपने आप को फील करते हैं। कुछ क्रिएट डेफिनेटली करना चाहते हैं, लेकिन क्रिएट करने के लिए डेफिनेटली इंसान को स्टेबल माइंड होना चाहिए या उसका स्टेट ऑफ माइंड सही होना चाहिए, बट इनका नहीं दिख रहा। अपनी एनर्जीज़ को, अपनी सोच को इतना ज़्यादा आइसोलेट, इतना ज़्यादा बांध कर इन्होंने रख रखा है, जिस रीज़न की वजह से इनका कॉन्फिडेंस कब ख़त्म हो रहा है, अपने ही हाथों से उन चीज़ों का इन्हें रियलाइज़ नहीं हो रहा है। इनके मन में ये चीज़ें चलती रहती हैं दिल और दिमाग में कि मैं तो मासूम हूँ, मैं तो इनोसेंस हूँ, मैंने किसी का बुरा नहीं करा, तो मेरे साथ क्यों बुरा हो रहा है या मेरे साथ क्यों सही नहीं हो रहा, तो वो चीज़ें इनके मन में चलती हैं। यानी कि किसी पॉइंट पर इन्हें ऐसा लग रहा है कि मैं गलत हूँ नहीं, लेकिन मुझे गलत साबित करा जा रहा है और वो चीज़ें इन्हें अंदर ही अंदर खा रही हैं, अंदर ही अंदर इन्हें रुला रही हैं। आपको बहुत याद करते हैं अंदर ही अंदर, लेकिन इनकी सिचुएशन या इनके हालात ऐसे नहीं हैं कि आपको याद करके या आपकी तरफ बढ़ें या आपसे बात करें, तो वो भी है। यानी कि इनकी लाइफ में इस वक्त में सिर्फ और सिर्फ आपसे रिलेटेड प्रॉब्लम्स नहीं है, रिलेशनशिप से रिलेटेड प्रॉब्लम्स नहीं है, इनकी लाइफ में इस वक्त में इनकी सोच में भी काफ़ी ज़्यादा प्रॉब्लम्स मुझे दिख रही है, जिस रीज़न की वजह से एक्चुअली में आपको मिस करने के बावजूद भी काफ़ी ज़्यादा स्लो एनर्जीज़ में ये पर्सन रहते हैं। ठीक है, तो ऐसा नहीं होता है कि इंसान अगर परेशान है, याद कर रहे हैं तो वो तुरंत आ जाए आपकी तरफ, क्योंकि काफ़ी लोगों को ये लगता है कि भाई इतना ज़्यादा याद कर रहे हैं तो आ क्यों नहीं रहे हैं। तो एक ही प्रॉब्लम इनकी लाइफ में नहीं है, इनकी लाइफ में बहुत सारी प्रॉब्लम्स हैं। काफ़ी डिप्रेस्ड इनकी सोच बनी हुई है, उस डिप्रेस्ड सोच में ये पर्सन कैसे आपको अपना प्यार जाहिर करें। उस वक्त में इंसान को ये नहीं सूझ रहा होता कि वो प्यार जाहिर करे, उस वक्त में तो वो अपनी ही लाइफ की उलझनों में उलझा रहता है या उलझी रहती है, तो वो एनर्जी दिख रही है। व्यूअर्स के पर्सन के मैसेजेस दीजिए, यूनिवर्स गाइड कीजिए और बताइए। I am afraid of commitment. तो देखिए ये पर्सन जो है, इस पर्सन के दिल और दिमाग में ये डर चलता रहता है कि ये खुद इस वक्त में उन हालातों में, उन सिचुएशन में है जिसमें ये अपनी जिम्मेदारियां सही से नहीं ले पा रहे हैं, फिर एक कमिटमेंट की कैसे ये जिम्मेदारी उठा पाएंगे, चाहे आप इनसे कमिटेड हो या नहीं हो। तो काफ़ी ज़्यादा डरी हुई, काफ़ी ज़्यादा कॉन्फिडेंस लो वाली एनर्जीज मुझे आज इस पर्सन की दिखाई दी है।
You make me feel things I have never felt before. हालांकि आप एक ऐसे इंसान हो इनकी ज़िंदगी में जिन्होंने इन्हें प्यार करना, कॉन्फिडेंट रहना, लड़ना ये सब सिखाया, या फिर ये सब सिखाया जो इन्हें कभी पहले ना तो फील हुआ था, ना इन्होंने कभी इन चीज़ों पर इतना कुछ ध्यान दिया था। तो वो चीज़ें इनके मन में हैं, यानी कि प्यार ऐसा नहीं है कि इन दिक्कतों के बाद प्यार ख़त्म हो गया या याद करना इन्होंने बंद कर दिया, लेकिन हाँ अपनी लाइफ में उलझन बहुत है इनके, ये यहाँ पर डेफिनेटली है। I want to take a trip with you. आपके साथ एक ट्रिप पे जाना चाहते हैं और ये ट्रिप पे जाने का मतलब ये है कि ये पर्सन इस डिप्रेशन से, इस एंजाइटी से अपने आप को दूर लेकर जाना चाहते हैं और उस इंसान के साथ जाना चाहते हैं जो इन्हें शांति दे, सुकून दे, जो इन्हें समझे, इन्हें बस सुने, इन्हें जज ना करे। तो ये आपसे ये कहना चाहते हैं, ठीक है। I believe we are meant to be together. इन्हें विश्वास है इस चीज़ का कि हम लोग एक दिन डेफिनेटली साथ होंगे, लेकिन अभी जब अपनी उलझनों से निकलेंगे तभी तो हम लोग साथ होंगे, या उस चीज़ को ये तभी तो सोच पाएंगे। तो ये आपसे ये कहना चाहते हैं। Nothing else matter but you. तो आपसे ये कहना चाहते हैं कि मेरे लिए कुछ भी इम्पॉर्टेंट नहीं है सिवाय तुम्हारे, तुम्हारे साथ के। तो ऐसा आपको अगर लगता है कि इनके लिए कोई और इम्पॉर्टेंट है तो ऐसा तो नहीं है, ये आपसे यही कहना चाहते हैं। बहुत सारे कार्ड्स हैं ये, गाइड कीजिए, बताइए, व्यूअर्स के पर्सन के मैसेजेस दीजिए। I see why everything happen the way it did. तो बेसिकली ये पर्सन ना अब उस एनर्जी में पहुंच गए हैं या सोच रहे हैं या कहना चाहते हैं कि ये अब जान चुके हैं कि ऐसा मेरे साथ क्यों हो रहा है, ठीक है। बेसिकली यहाँ पर एक ऐसी एनर्जी दिख रही है कि समझना तो शुरू कर दिया है इन्होंने, लेकिन उस चीज़ का सॉल्यूशन इन्हें अभी भी नहीं मिला है। तो ये आपसे ये कहना चाह रहे हैं। I appreciate the lesson you taught me. तो बेसिकली जो भी हालात चल रहे हैं ना, उस मामले में आपसे ये कहना चाह रहे हैं कि ये तुमने मुझे लाइफ का सबसे बड़ा लेसन सिखाया, जिसके लिए ये आपको अप्रिशिएट करते हैं। I have told my friends about you, और ये इसी चीज़ को अपने फ्रेंड्स से भी बोलते हैं, ठीक है। तो अगर आप लोग लोगों के रिश्ते के बारे में आप दोनों के दोस्तों को पता है या इनके फ्रेंड्स को पता है, तो ये डेफिनेटली आपके बारे में उनसे चर्चा करते हैं या आपसे ये कहना चाह रहे हैं। I feel like you have moved on from me. तो आपसे कहना चाह रहे हैं कि मुझे तो अब ऐसा लगता है कि तुम मुझसे मूव ऑन कर रहे हो या कर चुके हो already. I choose to be with you. अगर मुझे चूज़ करने के लिए मिल जाए ना एक बार, तो मैं सिर्फ और सिर्फ तुम्हारा साथ ही चूज़ करूँगा या करूँगी। तो ये आपसे ये भी कहना चाह रहे हैं।
ठीक है, तो ओवरऑल काफ़ी ज़्यादा डिप्रेशन इनके दिल और दिमाग में चलता रहता है, काफ़ी ज़्यादा उलझने, काफ़ी ज़्यादा परेशानियां मुझे आज के इस रीडिंग में इनके दिमाग में चलते हुए दिख रही हैं, जिसे सरेंडर कहने को कर भी चुके हैं लेकिन एक्चुअली में कर नहीं पा रहे हैं, तो वो मुझे क्लियरली यहाँ पर आज की इस रीडिंग में दिखाई दिया है। ठीक है, तो ये थी मेरी रीडिंग। I hope आपको रीडिंग के माध्यम से क्लियरिटी मिली हो, कनेक्ट कर पाए हो। अगर आपको क्लियरिटी मिलती है, कनेक्ट कर पाते हैं तो बताइएगा ज़रूर, और चैनल को लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा ताकि आप लोगों के लिए इसी तरह से नई नई रीडिंग्स, नए नए टॉपिक्स मैं लेकर आ सकूं और हम लोगों का साथ, हम लोगों का प्यार यूं ही बना रहे। आज के लिए बस इतना ही। Okay, bye bye.